हाँ नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों मैंने पहले वाले वीडियो में, पहले वाली क्लास में, पहले वाले जो Tutorial हमने दिया था आप लोगों को, उसमें क्या था कि मैंने आपको बता दिया था कि हेलो वर्ल्ड कैसे रन कराते हैं। हेलो वर्ल्ड का पहला प्रोग्राम हमने एग्जीक्यूट करना आप लोगों को सिखाया था और ये भी बताया था कि हम लोग कहाँ से प्रोग्राम को ओपन करते हैं, कैसे क्लोज करते हैं, कैसे सेव करते हैं, कैसे रन कराते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हम लोग दो नंबर को कैसे जोड़ते हैं, इनपुट देकर कैसे जोड़ते हैं, डायरेक्टली कैसे जोड़ते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दूंगा। बस इस वीडियो को आखिर तक आप देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं आज टू नंबर ऐड की। तो हम यहाँ से अपने I D L A को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हम लोग अपने I D L A को ओपन कर लेंगे, फिर हम क्या करेंगे, देखिए आप लोगों को पता है कि हमारा प्रोग्राम यहाँ पे भी आसानी से रन कर सकता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर रन नहीं कराएंगे। हम लोग एक नया पेज ओपन करेंगे, ठीक है, एक नया पेज ओपन करेंगे, फिर हम लोग क्या करेंगे, प्रोग्राम को रन कराएंगे। दोस्तों तो देखिए हम लोग यहाँ पे क्या लिखते हैं, हम लोग अगर डायरेक्टली लिखना हो एक्स इज इक्वल टू, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को ये दिखाई दे। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा x is equal to five, ठीक है, क्या लिखा, x is equal to five लिखा। फिर मैंने y is equal to यहाँ पे टेन लिखा, ठीक है, और हमने क्या लिख दिया, z is equal to x plus y हमने डाल दिया। और प्रिंट हमने क्या किया, हमने यहाँ पे प्रिंट करा दिया, हमने प्रिंट कराया यहाँ पे z। और जैसे ही हम इसको सेव करेंगे, मैंने आप लोगों को बताया कि इसको सेव करने का हमारा तरीका होता है और सेव हम लोग कैसे करेंगे, इसमें हम ये देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे हम लोग किसी भी एक नाम से इसको सेव कर देते हैं। तो हम लोग डाल देते हैं टेस्ट टू के नाम से, टेस्ट टू के नाम से हम लोग इसको सेव करते हैं। फिर हम लोग लोग चलते हैं अपने अगर अपने प्रोग्राम में चलते हैं, हम लोग देखते हैं कैसे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो इस प्रोग्राम को हम लोग जैसे ही रन कराएंगे, देखिए मैंने यहाँ से क्या किया, रन कराया प्रोग्राम को। अब देखिए हमारा आउटपुट क्या आया, हमारा आउटपुट आ गया फिफ्टीन, आपको दिख रहा है, ये दिख रहा है ना आप लोगों को, हमारा आउटपुट आ गया है फिफ्टीन। तो ये हमारा एक तरीका होता है ऐड करने का। और दूसरे तरीके की हम बात करें अगर, तो दूसरा तरीका भी हमारा होता है, आ, उसकी बात करें हम लोग इनपुट देकर कैसे रन कराते हैं डायरेक्टली। देखिए आ, मैं बात करूं अगर दूसरे तरीके की, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे कर देते हैं x is equal to, x is equal to input, हम लोग इनपुट करते हैं, ठीक है। इनपुट, मैंने बताया इनपुट फंक्शन का यूज़ करना आप लोगों को सिखा दिया है, ठीक है। जिसको नहीं पता वो हमारी लाइव क्लास वाली आ, क्लास देख सकता है। यहाँ पर हम लोग ते, लिखते, लिखते हैं इंटर द value for value for x, x is equal to, फिर हम लोग डबल कोट्स में इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से क्लोज करके फिर हम इसी तरीके से y में भी करेंगे, ठीक है। Y में भी करेंगे कि हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए इनपुट, ठीक है, फिर हम लोग डबल कोट्स देंगे, ठीक, हम लोग डबल कोट्स देंगे, फिर यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, enter the value for y, फिर इज इक्वल टू हम दे देंगे। तो इस तरीके से हमने दे दिया, इनपुट देने का हमने फंक्शन यूज़ कर लिया यहाँ पे। फिर हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे भाई, हमने देखा, हमने बताया था आप लोगों को z is equal to क्या करेंगे, z is equal to x plus y कर देंगे, ठीक। देन हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, हम लोग प्रिंट, सॉरी मैं ये बहुत छोटा कर दिया हूँ, थोड़ा सा मैं आप लोगों को बड़ा दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो हमने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे मैं प्रिंट कर देता हूँ और प्रिंट करके मैं क्या करता हूँ भाई, यहाँ पे z लिख देता हूँ। और जैसे ही हम लोग z लिख दिए, अब देखिए हम लोग इसको सेव करेंगे, यहाँ से सेव करके क्या करेंगे, यहाँ से रन कराएंगे। तो जैसे ही रन कराते हैं, देखिए हमारे पास क्या कह रहा है ये, ये हमारे पास कह रहा है कि enter the value of x. देखिए ये पूछ रहा है ना इंटर करिए वैल्यू ऑफ एक्स, तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, 50 कर दिया। फिर क्या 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 enter the value of y, then हमने क्या किया यहाँ पे 100 कर दिया। फिर क्या देखिए ऑटोमेटिक हमारा क्या दिया 50 प्लस 100, बिकॉज ये क्यों दिया, क्योंकि आ, ये इंट में हमने प्रयोग नहीं किया है। मैंने आप लोगों को बताया था कि डिफाइन करने के लिए इंट का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों हम बताते हैं कैसे इंट का प्रयोग करते हैं। देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे प्रयोग करने के लिए क्या करेंगे कि यहाँ पे लिखेंगे इंट, इंट लिखेंगे, फिर एक ब्रैकेट और यहाँ पे एक ब्रैकेट को क्लोज करने के लिए और लगाना पड़ेगा हमें। फिर हम यहाँ पे भी यही काम करेंगे, यहाँ पे भी हम लिखेंगे इंट और यहाँ पे ब्रैकेट ओपन और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, क्लोज कर दिया हमने। अब देखते हैं कैसे होता है। जैसे हम लोग इसको करते हैं हमारा ऑप्शन आ जाएगा। रन करके देख लीजिए आप लोग, रन करके देखिए हमने क्या किया, यहाँ पे लिखा 200 प्लस 500। अब देखिए 700 आ गया, हमारा आउटपुट आ गया कि नहीं। तो ये हमारा इंट का जो हम लोग इनपुट फंक्शन का प्रयोग करेंगे तो इंट जरूर लगाएंगे, क्योंकि ये हमारा वेरीफाई करता है, ये हमारा देखता है। इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। अगर इस प्रोग्राम को थोड़ा सा सुंदर और बनाना है तो हम लोग कैसे कर सकते हैं, ये थोड़ा सा आप लोग आज देख लीजिए। इस प्रोग्राम को थोड़ा सा सुंदर बनाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं डबल कोट्स में सम, सम ऑफ, ठीक, हमने क्या किया सम ऑफ कर दिया यहाँ पे, और सम ऑफ के बाद हमने क्या किया एक डैश दे करके एक्स लिखा, फिर डैश दिया, फिर हमने डबल कोट्स ओपन किया, फिर एंड लिख दिया, ठीक, और फिर हम क्या करेंगे आ, एक कोट्स दे करके वाई, फिर हमने क्या किया, यहाँ इज इक्वल टू, सॉरी यहाँ पे डबल कोट्स के साथ इज इक्वल टू दे देंगे, इज इक्वल टू दे दिया हमने। फिर क्या करेंगे हम लोग, हम लोग एक कॉमा दे करके जेड कर देंगे। अब देखिए जैसे हम लोग इसको करेंगे, अब देखिए कितना सुंदर हमारा प्रोग्राम आएगा। देखिए हमने क्या किया, यहाँ पे ट्वेंटी कर दिया, फिर ट्वेंटी कर दिया। अब देखिए sum of the value twenty is twenty, twenty and twenty is equal to आ गया फोर्टी। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा थोड़ा सा प्रोग्राम को सुंदर करने का तरीका। तो दोस्तों ये हमारा जो प्रोग्राम है वो टू नंबर ऐड करने का प्रोग्राम है दोस्तों, ठीक है। तो आप लोगों को आशा करता हूं कि ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को लगता है कि प्रोग्राम किसी और भी तरीके से हमें बताना चाहिए और भी अच्छा करना चाहिए, तो बिल्कुल आप लोग सुझाव हमें दे सकते हैं। हम अपने सुझाव का, आपके सुझाव का वेट करेंगे। आप लोग कमेंट में हमें सुझाव जरूर दीजिएगा। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।